उत्तर प्रदेश का सियासी संग्राम रोचक हो गया है। सात चरणों में से चार चरणों के लिए वोटिंग हो चुकी है। अब अखिलेश यादव ने एक ट्वीट के ज़रिए बीजेपी नेताओं का मज़ाक उड़ाया है। अखिलेश ने एक वीडियो को ट्वीट करते हुए लिखा है कि हम कह रहे थे 700 से ज़्यादा किसानों की मौत के लिए जिम्मेदार भाजपाई अगर कान पकड़कर 700 उठक बैठक भी लगाए तो भी जनता माफ़ नहीं करेगी। भाजपा के लोग वोट मांगने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। जनता भाजपा को माफ़ नहीं साफ़ करेगी। दरअसल वायरल हो रहे वीडियो में बीजेपी का एक नेता कुर्सी पर खड़े होकर कान पकड़कर माफ़ी मांग रहे हैं। वहीं उत्तर प्रदेश के बहराइच में सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा कि ऐसा चुनाव पहली बार देखने को मिल रहा है, जहां जनता खुद चुनाव लड़ रही है। बीजेपी के नेताओं और कार्यकर्ताओं के घर से और उनकी गाड़ियों से झंडे उतर गए हैं। कल मैंने बहराइच का मंच देखा, कोई बोल रहा था कुछ लोग कुर्सी पर बैठे थे, लग रहा था पत्थर पर बैठे हो। जो कह रहे थे कि गर्मी निकाल देंगे, वो दूसरे तीसरे चरण में ठंडे हो गए हैं। आपने इनके नेताओं के भाषण सुने होंगे, पता करोगे तो पता चलेगा इससे ज्यादा झूठ बोलने वाला कोई नहीं मिलेगा। अखिलेश यादव ने कहा कि जो छोटे नेता हैं वो छोटा झूठ बोलते हैं, बड़े नेता बड़ा झूठ बोलते हैं। बहराइच के लोग पहले से जानते हैं कि बीजेपी के लोग झूठ बोलते हैं। बीजेपी ने किसानों से कहा था कि आय दोगुनी हो गई, क्या डीएपी और खाद मिल गई आपको? इन लोगों ने कहा था कि हवाई चप्पल वाला हवाई जहाज़ से चलेगा, ये फिर से आ गए तो पेट्रोल दो सौ रुपए में बिकेगा। हमारे बाबा सीएम ने 11 तारीख के लिए लखनऊ से गोरखपुर की टिकट कर रखी है।